आज के इस ट्रिगोमेट्रिक के लेक्चर में हम लोग सिखने वाले हैं कि sum and subtraction formula trigonometry में क्या होता है जिसे जोड एम अंतर सुत्र भी करते हैं हिंदी में इसका यूज हम लोग कहां कहां करते हैं फर्मूला को कैसे याद रखेंगे उसके बाद इससे क्या क्या result बनते हैं result मतलब आप sum and subtraction formula से ही sand 2a का मान पुरा draft कर सकते हैं cost 2a निकाल सकते हैं 10 3a निकाल सकते हैं cost 2a निकाल सकते हैं मतलब सारा कभी जितना मेरा मान है sand 3a, cost 3a, sand 18 degree का मान sand 2.5 degree का मान सब इसी से मेरा formula draft होगा तो ये जो lecture है वो काफे important होने वाला है इसमें हम लोग बहुत मतलब basic से पुरा formula तो basic सिखेंगे उससे result हम लोग draft करेंगे इस formula का use करके देखिए समज़े sum and subtraction का use कहा क्यों होता है थोड़ा सम आपको बताते हैं जैसे एक example समज़े आपको अगर sum and subtraction मेरा क्या होता जोड़ घटा आपको 3 पता है ठीक है और 2 पता है क्या आप इन दोनों को जोड़ करके कुछ आएगा जो result बता सकते हमको तो बोलेगा हाँ बता सकते 5 मान लेते हम बोले कि 3 और 2 आपको पता था क्या आप घटा करके subtract करके जो result मिलेगा बता सकते हैं बोलेगा हाँ क्या result मिलेगा 1 और यहाँ 5 तो सेमेंट सेट्रेक्शन फर्मूलाल यही है हम लोग 30 डिगरी पर एंगल जानते हैं 0, 30, 45, 60 और 90 पर तो हम लोग 15 डिगरी भी निकाल सकते हैं कैसे? 45 में अगर हम 30 घटा दे तो 15 बन रग नहीं बन रहा है 75 भी निकाल सकते हैं कैसे? 45 में 30 जोड़ दे तो हम लोग 75 भी निकाल सकते हैं तो यह सब चीज़े जो में 30 और 45 का ही होता है ठीक है न? या तो प्लस में या तो मैनस में वो सब चीज़े होती हैं और एक तरीका और ग्याव समझे हम लोग ट्रिकमेटरिक कहा पढ़ते हैं बोलेगा रैट अंगल ट्रैंगल में रैट अंगल ट्रैंगल में तो 90 डिगरी तो होगा ही होगा क्या ये वाला एंगल 15 डिगरी नहीं हो सकता है हम जितना बोल रहा है बस उतना ही समझने हैं अब ये नहीं बोलना है कि ये 70 degree भी हो सकता है हम बोल रहे हैं कि 15 degree हो सकता है तो बोले गहाँ 75 degree हो सकता है तो क्या 15 नहीं निकाल सकते हैं 45-30 करके अगर formula आपके पास पता हो 75 degree नहीं निकाल सकते है 30-45 करके तो sum and subtraction formula यहीं काम करता है हम लोग यह भी देखेंगे की हम लोग SAN 2E या SAN 3E का formula जानते हैं कोई दिक्पत नहीं है क्या हम लोग SAN 4E का formula निकाल सकते हैं SAN 5E का formula निकाल सकते हैं या नहीं निकाल सकते हैं option में अगर आज़ büy का मान बता हो option में लिखा हुआ है तो हम लोग वहां दिमाग कैसे लगाएं गे सारा कुछ पूरा डिटेल में हम लोग पढ़ने वाले तो चलिए हम लोग इसको सुरू करते हैं चलिए हम लोग लिखते हैं Game Sum and Sum and Sub subtraction formula या formula भी कर सकते हैं हिंदी में भी लिख देते हैं जोड यवं अंतर सुत्र जोड एवं अंतर अंतर सुत्र जोड यवं अंतर सुत्र लेकि को पहला आप लोग लिखे formula there sin a plus b बराबर sin a into cos b plus cos a into sin b दूसरा फॉर्मूला है sin a minus b is equal to sin a into cos b minus cos a into sin b sin b तीसरा नम्बर का फॉर्मूला है cos a plus b बराबर cos a into cos b minus sin a into sin b d नम्बर फॉर्मूला है cos a minus b is equal to cos a a into cos b plus sin a into sin b यह आपको चार फॉर्मूला मेलनी के वलाद रखने हैं देखे इसको लिखे और हम समझाते हैं पहले इसको लिख लिजे देखे आप समझे कि फॉर्मूला को आद कैसे रखेंगे कोई न कोई तरीका होना से याद करने का तो आप खुद से suppose करके देखे कि आद कैसे रखे होंगे हम कैसे आद रखे होंगे फॉर्मूला को तो हमको थोड़ा सा इस sign में यह जो sign का फॉर्मूला है और यह जो cos के फॉर्मूले हैं उनमें हमको कुछ difference दिख रहा है आद करने के लिए क्या अगर हम sign का फॉर्मूल ले रहे हैं तो sign और cos combined होके आ रहा है sign cos combined होके आ रहा है और अगर यहाँ sign a है उसके बाद cos b है तो यहाँ उलट जा रहा है cos a sin b हो रहा है ठीक उसी तरह साब इसको देख लिजी यहाँ लेकिन cos में देखिए cos में क्या है cos a plus b है तो cos वाला टरम पहले आ गया है cos a into cos b cos cos उसके बाद sin sin अगर हम cos a minus b की बात करें तो सेम चीज़ है cos a cos b cos cos और plus sin a sin b मतलब आपको दीख रहा होगा कि sin के फॉर्मूला में sin cos combined होके मिल रहे है एक जगा और cos के फॉर्मूला में cos cos sin sin मिल रहे है अब एक चीज़ और देखिए हम लोग sin से ज़्यादा familiar होते है sin theta command हमको ज़्यादा अधर होता है sin 30, sin 60, sin 90, sin 45 cos का थोड़ा से दिक्कत श्याद होता है तो हम इसलिए आपको बता रहे हैं समझे अगर आपको plus यहाँ पर दिया हुआ तो sin का फॉर्मूल में plus ही आ रहा है मतलब अब ज़्यादा परिचित है sin से तो sin भी आपको ज़्यादा familiar लग रहा है कैसे plus है तो plus minus है तो minus लेकिन cos में थोड़ा सा उल्टा है अगर यहाँ plus है तो बीच माइनस यहाँ minus है तो बीच में plus तो ऐसे आपको आध रखना है अब समझे अब इसी से अब बोलेगा 10A plus भी कहाँ नहीं बता रहे हैं अभी सब बताएंगे उसका tension आप लोग को नहीं लेना है हम जैसे जैसे प्ला रहे हैं आप लोग पढ़ते जाना है अब हम लोग यहाँ से result देखते हैं result result देखते हैं क्या है result समझते हैं देखे result क्या क्या है अगर इस दोनों equation को जोड़ दे जोड़ दे मतलब A और B को अगर हम जोड़ दे तो दोनों क्या बनेगा sin A plus B plus sin a minus b is equal to इधर को यही बनेगा कोई दिक्कत नहीं यहां पर यह दोनों से मैं कट गया और यह दोनों जूरू जाएगा तो कितना बन गया है 2 sin a into cos b एक फर्मूला बन गया चलिए अगर हम अब घटाने की बारी है घटा में थोड़ा सा समझे आप लोग हम लोग बड़ा में छोटा घटाते हैं क्यों क्योंकि मैनस से हम लोग बच के रहे है प्लस तो कर दी हम लोग जैसे देसे कोई दिक्कत नहीं प्लस तो आगे रहे है कोई भी बड़ा चोटा उससे हमको कोई दिक्कत नहीं होता प्लस में अब इसमें दोनों में देखिए कि कौन बड़ा है हमको घटाव का है और मैनस से बच के रखना है तो एक चीज़ा आप लोग समझे कि a plus b और a minus b एक रैट एंगल ट्रेंगल में ही होगा कोई ने अरे सो अभी मोटा मोटी बस समझ लिए कि दोनों का दोनों क्या है रैट एंगल ट्रेंगल में ऐसे समझते हैं या फर्स्ट क्वाड़न्ट में ही है तो साइन का मान अगर जितना ज्यादा बड़ा रहता है साइन का अगर एंगल हम बात करें कोन यहां पर साइन का कुछ हो होता है आप लोग देखें फर्स्ट क्वाड़न्ट में जितना ज्यादा साइन का एंगल अपूट कर रहे हैं उसका मान उतना ही बढ़ते जाता है तो यानि कि यह बड़ा है और यह छोटा है तो हम इस इक्वेशन में इसको घटा रहे हैं इसलिए ए मैनस बी लिखे हैं त 2.5 A is 2 साइन B साइन B ठीक हैं अगले नंबर देखते हैं अगर हम सीक वेशन में ड को जोर दें सीक वेशन में ड को जोर दें सी और ड को जोर देते जोर नेम कोई दिकत नहीं है तो cos a plus b plus cos a minus b is equal to आप जोड़ के देखे क्या बनेगा 2 cos a cos b कैसे देखे समझे जोड़िए आप लोग आपको समझ माझे यह दोनों सेम है अब हम अच्छा यहाँ पर घटाने की बारी है इस equation में किसको किसमें घटाए तो आपको पता होगा cos का मान cos में जितना कम angle हम लोग पूट करते है इसका मान जादा होता है तो यानि कि यह angle कम है कि यह angle कम है तो बोलेगा घटावला कम होता है मान यानि कि यह जो पूरा मान है यह बड़ा है कहीं न कहीं सुनमारा हम जो बलना चारे सो cos का angle जितना कम देते हैं आप लग first quadrant में देखे cos 0 पे 1 होता है उसके बाद उसका मान घटते घटते 90 degree पे पूरा 0 हो जाता है मतलब जेतना कम एंगल है इस पूरे कमान जादा है तो हम क्या करेंगे इस equation में इसको घटाएंगे मतलब d minus c करेंगे d minus c तो यहाँ d क्या है cos a minus b minus cos a plus b is equal to 2 sin a into sin b sin b आप उल्टा कर घटाएंगे गाना अगर मालते इसमें इसको घटा दीजीगा तो यहाँ minus मिल जाएगा आपको तो minus हमको बच के रखना है ना तो यह formula हो गए ठीक अब समझते हैं लोग आध कैसे रखना है कोई दिक्कत नहीं आपको अगर समझ में आ रहा है यह formula आपको अगर आध है तो आपको समझ में आ जाएगा यह formula आध करने दिक्कत नहीं होगा लेकिन फिर से पताते देखे समझे यहाँ पर कौन सा एंगल बढ़ा है a की b तो बोलेगा a बढ़ा है क्यों क्योंकि a को हम आगे रखे है तो एंगल a जो है वो एंगल b से बढ़ा है ठीक है ऐसा नहीं हम बोल रहे है कि use करते समय आपको देखना होगा कौन बढ़ा कौन छुटा अभी हम जेतना आध करने का तरीका बता रहे हैं क्योंकि पहले आध हो तभी तो आगे result हम लोग बढ़ेंगे आधे ने रहेगा तो result कहां से हम लोग आगे बढ़ सकते है तो हमको क्या देखना है कि sign sign है अगर तो हमको sign और cost का combination मिलेगा क्यों? यहाँ पर क्या था sign और cost एक जगा combination था sign के formula में जब cost cost का formula है तो यहाँ तो cost cost मिलेगा यह sign sign मिलेगा जोड़ घटा ही तो रहे हैं अपने क्या कर रहे है? cost का formula में केवल जोड केवल घटा रहे हैं अब समझते देखिए अगर sign में बीच में plus का sign है यह भी sign a plus b है sign a minus b है sign a plus b sign a minus b है तो अगर बीच में plus का sign है तो sign a हो जाता है मतब sign वाला इंगल बड़ा होता है cost वाला इंगल छोटा होता है 2 sign a cos b लेकिन बीच में minus होगी अकेवल तो cos a मतब cos वाला इंगल बड़ा है और sign वाला छोटा है b छोटा नहा है अभी समझाएंगे example से cos cos अगर plus में है कोई दिकत नहीं cos a cos b cos देखे यहाँ पर आपको आद रखना है a minus b पहले गटाव में plus में आगे पिछे लिख सकते है minus में आपको एक respective position रखना होता है cos a minus b बड़ा है से समझे cos a minus b हम लोको इधर minus नहीं लाना है कहीं तो बड़ा में छोटा गटाएंगे तो यह इंगल बड़ा है cos a minus b minus cos a plus b तो क्या मिल रटा 2 sin into sin b तो आप इस दोनों में एक देख सकते हैं कि यहाँ जब बीचे plus है तो cos a cos b यहाँ बीचे minus है तो sin a sin b और इसको आगे रखेंगे चली इसको लिखिए चली अभी हम जो आपको समझाएं न वो समझाने के लिए हम आपको किवल बता रहे है क्या करना है देखे पले समाजी sin 110 है हमको उल्टा जाना है उल्टा प्लस वलेम जाना है sin 110 cos 50 है तो यह किसका फर्मूला में होगा यह तो आपको चेक करना है हम क्या पले समाजी हम आपको अगर यह लिख दे sin a प्लस b प्लस sin a माइनस b तो आप इसका फर्मूला जानते हैं क्या जानते हैं 2 sin a cos b होता है cos b होता है कोई दिकत नहीं लेकिन हम लोग उल्टा सिख रहे है उल्टा सिखना ही जादा मुश्किल होता है मतला हम लोग इधार वाला एंगल देखकर के प्लस आएंगे सुझ मार आप जो बोलना चारश हो देखिए क्या करना चारश हो इसको मिटाते है यह sin a है फर्मूला आप लोग दिखेगे के कॉपी में sin a cos b है sin cos का combination मतलब sin वाला फर्मूला ही होगा ठीक लेकिन sin वाला एंगल बड़ा है sin वाला एंगल बड़ा है तो यानि यह फर्मूला क्या होगा sin a plus b plus sin a minus b का फर्मूला होगा आप लोग दिखें मैच करा के हम वही समझा रहे थे एंगल a अगर बड़ा है sin का पहले समझे कैसे sin को sin और cos कमाइंड होके है मतलब sin का ही फर्मूला है चाहे add वाला होगा चाहे subtract वाला तो हम देख रहें कि एंगल sin का बड़ा है समझाने के लिए के वाल बड़ा है फर्मूला आपको सिखने के लिए अब इसमें देखें कि cos और sin का कमाइंड है मतलब यह sin का ही फर्मूला है या तो बीचे प्लस होगा या मैनस होगा लेकिन cos का एंगल बड़ा है तो यह फर्मूला यह वाला होगा sin a plus b और minus sin a minus b यानि कि बस जोड़ देना है तो 2 sin 2 sin 160 degree 160 degree minus sin 60 degree 60 degree दूसरा फर्मूला ठीक है यह cos cos है तो cos cos कब मिला था आपको जब cos cos ही था और बीचे प्लस का sin था तो यह फर्मूला आपका cos a plus b का plus cos a minus b का तभी तो आपको मिला था 2 cos n 2 cos b तो यानि कि यह फर्मूला क्या हो गया यह answer इसका क्या हो गया यह फर्मूला पे है जब हम यह बोलना चारहे है कि यह फर्मूला यहां पे 2 थोड़ी होगा 2 यहां पे निए था के वल a plus b था था ना ठीक यानि कि हम क्या करेंगे कि इस दोनों को एक बर जोड़ देना है फिर इस दोनों एंगल को घटा देना है और कुछ नहीं करना है तो कितना होगे ये cos 160 degree minus sorry plus cos 60 degree cos 60 degree 60 degree तो हम लोग पहचान रहें एंगल देख करके किसका फर्मूला में लग रहा है sin sin नहीं है तो cos का ही combination है लेकिन ये cos a minus b minus cos a plus b का फर्मूला है तो यहाँ लिखेंगे ये कौन सा फर्मूला है cos a minus b minus cos a plus b का ये फर्मूला है a plus b का तो क्या करना है cos a minus b ये कुन होता है ये वल अंगल ना तो cos अगर घटाएंगे हम तो ये cos 60 degree बन जाएगा minus cos ये 160 degree बन जाएगा तो ये केवल हम आपको समझाने के लिए बताएं कि कैसे आप फर्मूला आद रखे लिखना है तो लिख लिजिए नहीं लिखना है तो नहीं भी लिख सकते हैं चलिए अब हम लोग और result draft करते हैं इसको मिटाते हैं ठीक है ना चलिए अब हम लोग next result जो है उसको सिखने वाले है तो रिजल्ट ही बोल सकते हैं या टू के वल करके लिखते जाना ठीक है ना पॉइंट वाज या स्टार दे करके आपको देखें क्या पढ़ना है हम लोग क्या पढ़ें अभी है sin a plus b plus sin a minus b बराबर क्या होता है 2 sin a into cos b होता है देखे समझे हम लोग यही फार्मुला को दूसरे format में पढ़ने वाले हैं कौन सा format sin c plus sandy का formula और क्यों पढ़ने वाले हैं आप लोग एक केवाल रट लिएयोंगे sin c plus sandy बराबर एतना होता है A plus B बराबर इतना होता है लेकिन कौन सा फर्मूला कहां यूज करेंगे हम क्या पूल टुसन मारा है क्योवल format हम चेंज कर रहे है तो format अगर हम चेंज करके याद कर रहे है तो कहीं न कहीं इसका स्वीधा होगा तो वो हम आपको आज बताएंगे ठीका ना confusion होता है इसमें क्या confusion होता हम सब कुछ आपको बताने वाले है देखे समझे तो हम क्या करते हैं ऐसा कर लेते हैं कि late कर लेते हैं late C angle है वो A plus B के बराबर है ठीक और D जो angle है वो A minus B के बराबर है माल लिए है किवल तो आपको दिखेगा कि अगर हम C और D को जोड़ दे C और D को जोड़ दे तो क्या बन जाएगा 2A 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 बन गया अब हम दोनों को दोनों से 2 से भागा देते हैं तो ये केवल A बन जाएगा ठीक उसी तरह समझे अगर हम C minus D लिखे C minus D तो इस कितना होगा 2A 2A होगा तो अगर हम C minus D को इधर भी 2 से भागा दे तो इधर भी हमको 2 से भागा देना होगा तो यानि कि C minus D बराबर A है A है अब समझे सारा format change होगा कैसे देखे यहां A plus B के जगा C लिख देंगे यहां D और यहां पे A का भीलियो और जो A यहां पे स्वरी बी ना है यह घटाने से आप लोग देखे C minus D करेंगे तो A और A कट जाएगा 2B बचेगा 2B तो 2 से भागा देना थी यह कितना बन गया अब फॉर्मेटिंग कैसे change होगे उसको समझते हैं यह कितना होगे Sine Sine A plus B कितना है C plus A minus B कितना है D यह न माने थे यह भागा देके निकाल ले है इधर कितना होगे 2 Sine C plus D by 2 into Cos C minus D by 2 तो यह फर्मूला सेम फर्मूला है यह दोनों सेम है अलग कुछ नहीं है हमको आप दोनों रखना है लेकिन यूज कहा होता है वो हम आपको बताएंगे confusion से आप लोग बचिएगा हमको भी बहुत सारा confusion होता था कि कहाँ पर फर्मूला की यूज करें कहाँ पर इसको यूज करें चलिए इसी तरह से हम लोग और देखते हैं कि हम लोग क्या सिखे हैं कि Sine A plus B minus Sine A minus B का फर्मूला आप लोग बताएंगे क्या पर हैं अभी पीछे तो बोलेगा 2 Cos A और Sine B तो यहां भी हम लोग formatting के वलग चेंज कर देते हैं क्या बन जाएगा देखे Sine A plus B A plus B कितना C आतो सेम चीज है Sine C minus Sine D बराबर 2 Cos C plus D by 2 C plus D by 2 और Sine B क्या है देखे यहां B ना है B क्या है C minus D by 2 C minus D by 2 चलिए आगे और हम लोग रिजल देखते हैं भी चुकी Cos A plus B plus Cos A minus B A minus B बराबर हम लोग पढ़ें 2 Cos A into Cos B यह ना पढ़ें तो हम लोग इसको चेंज करते हैं Formatting वीच इंपला मतब सब चेंज कर दीए ठीक है ना तो Cos A plus B कितना हो जागा A plus B कितना यहां से देखते जाए आप लोग Cos C plus Cos D बराबर यह 2 Cos C plus D by 2 into Cos C minus D by 2 ठीक है अगला देखते हैं लोग चुकी Cos A minus B minus Cos A plus B का फर्मुला क्या था A plus B का फर्मुला क्या था तो यह दोनों San में थे 2 San A into San B यह ना फर्मुला था तो हम इसको चेंज कर रहे हैं Formatting चेंज कर रहे हैं कुछ नहीं करना A minus B कितना है Cos C Cos C minus A plus B कितना है Sorry गड़बड कर रहे हैं क्या A minus B आपका D ना है यहाँ पर D है बस देखते जाना के बल क्या कैसे कुछ नहीं चेंज कर रहे हैं A minus B हैं यह फर्मुला आप लोग पढ़े हैं तो A minus B क्या है A minus B D हैं Cos D minus Cos C बराबर क्या था फर्मुला यहाँ पर 2 sin A into sin B तो sin A आपको कब मिलेगा sin A आपको कब मिलेगा sin केवल A देखना है A A आप कहाँ पर है C plus D replace कर तो 2 sin C plus 2 sin C plus D by 2 2 और sin sin B कब मिलेगा C minus D by 2 यही आपका फर्मुला है sin बढ़े से लिखते हैं यहाँ पर sin C minus D by 2 इस फर्मुला को आप लोग लिखेज़े जैसे पूरा लिखे हूँ उसी तरह पूरा लिखना है ठीक है पर लिखे इसको चलिए यहाँ पर क्या पढ़े है sin C plus sin D बराबर 2 sin C plus D by 2 और sin C minus D by 2 और क्या पढ़े है sin C minus sin D बराबर 2 cos C plus D by 2 और sin C minus D by 2 यह फर्मुला आए था उसके बाद cos C plus cos D बराबर 2 cos C plus cos D बराबर 2 cos cos C plus C plus D by 2 और cos C minus D by 2 अगला पढ़े थे cos C minus cos D बराबर cos sorry D minus C बराबर cos cos D minus cos C c बराबर 2 sin C plus D by 2 और sin C minus D by 2 इस फर्मुला को लिख लिए एक जगा पर ठीक है यह आपको अगर पिछला आद है तो यह अपने आप आद हो जाएगा केवल फर्मेंटिंग चेंज की है अब देखिए कि हम लोग दोनों फर्मुला स्म है sin A plus B, sin A minus B का ही तो फर्मुला फर्मेट चेंज करके यह पढ़ रहे है तो याद कैसे रखते देखे समझे मेरा बाब को आप लोग नोट कीजी नोट करके लिखना है क्या बोले पहले समझे देखिए थोड़ा सा समझ के देखिए आप अगर sin A plus B का फर्मुला पढ़े है plus sin A minus B का फर्मुला क्या होता है 2 sin A into cos B यहाँ भी समझे हम क्या पूटे थोड़ा सा एक लैन में लिखते है एक के वल समझाना चाहरे आपको A plus B plus sin A minus B बराबर क्या पढ़े है 2 sin A into cos B यह न पढ़े है आप इसको पढ़े है sin C ब्रेकट कर देते है plus sin या इसी तर रहने देते है sin C plus sin D बराबर क्या पढ़े है 2 sin C plus D by 2 और sin sorry cos cos C minus D by 2 यह न पढ़े है ठीक है अब समझते है हमें एक समझानागा आपको समझाना जाएगा note में आपको यह समझना है कि जब भी आपको देखें समझे गुना से plus में जाना होगा उल्टा इधर से गुना से plus में जाना होगा तो आपको इस formula को यूज करना है इस formula को यूज करना है अभी हम क्या बोलें सब समझ में आया जाएग आपको और अगर आपको प्लस से गुना की तरफ जाना है देखें मेरे बाद को फिर से समझीए ये दोनों फर्मूला सेम है बोलेगा हाँ सेम है तो हम वही बोल रहे हैं कि अगर आपको गुना वाले टरम दिया है और ये इधर प्लस वाले पुछेगा गुना प्लस बीच में प्लस ही तो है ये गुना में है बीच में प्लस ही तो है तो अगर गुना से आपको प्लस में जाना है तो ये फर्मूला आद रखना आपको और अगर प्लस से गुना में जाना है तो आपको ये वाला फर्मूला आद रखना है क्या बोले देखे एक एक एक्जांपल समझें जैसे एक्जांपल मान लेते हैं कि आपको पुछ रहा है तो साइन साइन 110 डिग्री इंटू कॉस 10 डिग्री इसका मान पुछ रहा है तो अगर यह गुना है तो प्लस में ही आएगा आपको इंसर अब समझें तो हम वही चीज़ आपको समझाना चारे हैं कि अगर गुना से आपको प्लस में जाना है तो यह फॉर्मूला आद रखना है मतलब आपको क्या दिया है ए और बी यह ना है साइन एंटू कॉस भी गुना में है तो हम क्या करेंगे ए प्लस भी कर देंगे ए मैनस भ देखें पहले हम क्या बोलना चाहिए हम बल रहे है अब कुछ नहीं आध है आपको इधर आध है मालते एक्जाम में आगे इस तरह स्कूस्टन को सन यह तो यह सैन और कॉस्ट में कमबिनिशन है तो सैन का फर्मूला होगा चाहे प्लस में चाहे मैनस में लेकिन सब्ला में ह तो बीचें प्लस होगा तो वही तो बोल रहें बीचें प्लस है हमको इधर से प्लस में जाना है तो हम इसको ऐसे आधर रखेंगे कि यह फर्मेट है 2 sin A cos B का फर्मूला तो दोनों इंगल को जोड़ दरी है A plus B और A minus B करना है फर्मूला में वही तो होता है 2 sin C plus sin D का फर्मूला में लगाना है आपको sin C plus sin D समझना है तो इधर क्या होता है 2 sin C plus D मतलब 220 और भागा देजिए तो 110 degree और into क्या करेंगे बताइए गटाएंगे तो cos कितना हो जाएगा 10 degree cos 10 degree 2 sin C plus sin D का फर्मूला क्या होता है 2 sin C plus D by 2 और cos C minus D by 2 तो जैसे दो बार जोड़ेंगे तो 220 में 2 से भागा देए फिर घटा करके 20 में 2 से भागा देए मतलब हम यह समझाना चारी इस यूनिक तरीका को आग रखे कि आपको अगर यह गुना में दिया है गुना में दिया हुआ है और आपको इधर जाना है प्लस में तो आपको 2 sin into cos B का फर्मूला आद रखना है और अगर यह बीच में प्लस दिया हुआ है बीच में प्लस और आपको गुना की तरफ जाना है गुना की तरफ तो इसको C प्लस D की तरफ ट्रीट करना है चलिए इसको लिखिए और भी अभी हम कोशन इस पर करवाने वाले दूचर कोशन और इसको पहले लिखिए जैसे हमें एक कोशन लिख रहे है और कुछ नहीं इसमें एक्जामपल की नीचे सब इसी तरह लिखते जाना ठीक ना देखिए जैसे माल लेते हैं कि साइन पच्छत्तर लिखा हुआ है साइन पच्छत्तर प्लस साइन पंदरा डिग्री लिखा हुआ है इसका मान हमको निकालना है प्लस है तो गुणा में निकालना होगा एक और कोशन हम लोग देखते हैं से मालेते हैं तू सांन की तरह treat करना है हम लोग किदर जा रहे हैं समझे प्लस से इधर हम लोग गुणा की तरफ जा रहे हैं बीच में गुणा था ना फर्मूला क्या बोलो देखिए फिर से थोड़ा सा और समझाते हैं मक्को हम प्लस और गुणा क्या बोल रहे हैं यह सैन ए प्लस बी था प्लस सैन a-b था इसका formula क्या था 2 sin a into cos b इसको समझना है तो यहाँ पर आप देखिए इस term और इस term के बीच में plus का sign है और इस term और इस term के बीच में गुना का sign है तो वही तो बोल रहे हैं कि plus से गुना गुना से plus तो कैसे हमको जाना है कैसे समझना है वही आपको समझा रहे है देखिए समझे plus एग गुना की तरब जाना है तो हमको c plus d की तरह इसको treat करना है कौन सा formula sin c plus sin d यहाँ लिग भी दे रहे हैं हम इसको treat करेंगे इसको हम कैसे treat करेंगे treat यहाँ पर आप लिखे गया treat करना है इसको कैसे sin c plus sin d की तरह treat करना है इसको sin c plus sin d की तरह हम treat करेंगे तो formula क्या आता है 2 sin c plus d by 2 यहाँ formula लिख देते हैं 2 sin c plus d by 2 और sin c minus d by 2 बस तो क्या करना है कुछ नहीं हम इसी तरह treat करेंगे तो यहाँ क्या हो जाएगा 2 sin c plus d की जाएगा तो कितना हो जाएगा 75,95 तो 90 में 2 सभागा देजएगा 45 degree into जब घटाईएगा तो यह हो जाएगा cos c minus d मतलब 60 क्या अध़ 30 degree 30 degree 30 degree अब इसका माम रखिए तो यह हो गया 2 into 1 by root 2 और cost is root 3 by 2 तो आपको 2 से 2 कटता हो दिख रहा है मतलब इसका answer कितना निकल गया root 3 root 3 by root 2 यह यह आपका answer है हम answer नहीं समझा रहे है हम समझा रहे हैं कि कौन सा formula आप यूज करें आपको तो दोनों formula पता है यह भी formula पता है sin a plus b sin a minus b का भी formula पता है तो यूज कैसे करना सो अब देखें समझे अगला question एक और लिख रहे हैं ठीक है एक्जाम्पल में यही जो लिखेते हैं जैसे माम लेते हैं 2 sin 15 degree 15 degree यह ऐसे समझते हैं 2 2 sin 75 degree 75 degree into cos 15 degree लिखा हुआ है 15 degree लिखा हुआ है हमको इधर निकालना है मान आप समझे sin a और cos b का combination है formula तो आपको आधोना चाहिए न तो sin a और cos b का combination है तो यह sin का formula होगा देखें हम क्या बोल रहे हैं ultra समझे तो 2 sin a और cos b का formula क्या था आप लोग बताए क्या था sin a plus b sin a plus b plus sin a minus b यही ना formula था तो हम वही तो बोल रहे है हम यहाँ कहां से कहां जा रहे हैं हम यहाँ पे गुना से गुना से इंटू से आप समझ लीज़े ना इंटू से plus की तरफ जाना है तो हम इस formula को आध रखेंगे इस formula को हम apply करने वाले है ठीक कैसे देखिए हम इसको a मानेंगे इसको b मानेंगे तो कुछ नहीं है केवल add कर देना है तो sin 90 degree 75 पंदर 90 degree 90 degree प्लस घटाद जे तो sin 60 degree sin 60 degree sin a plus b और plus sin a minus b तो घटाद जे एंग बार तो sin 90 होता है 1 और sin 60 कितना होता है root 3 by 2 यानि की 2 plus root 3 by 2 तो इसको लिखिए आप लोग इसको treat इस formula से करना है treat चलिए इसको लिखिए अगर जिन लोगों को समझ में नहीं आया हो comment किजएगा तो हम एक छोटा वीडियो बना करके कि आपको समझा देंगे लेकिन समझ में आ गया होगा ठीक है कि कौन से फर्मूला कब यूज़ करना है इसको लिखिए देखिए इस एक जामपल में एक और question हम लोग फटाक से करते जल्दे से ठीक है ना क्या formula मान लेते हैं कि sin 70 degree plus sin 50 degree 50 degree यह formula है तो हम इसको sin c plus sin d मानेंगे तो direct answer कितना होगा 2 sin c plus d मतलब 150 के आधा और into cos कितना 20 गटेंगे 17 50 तो 10 degree याने कि answer कितना होगया 2 into root 3 by 2 और cos 10 degree 2 से 2 काट दिजी अगले का और question करते हैं मालेते हैं लिखते हैं 2 2 sin 60 degree और cos 50 degree तो यह into है बीच में हमको plus की तरफ जाना है तो इसको sin a और cos b का formula है तो क्या होता है sin a plus b a plus b कितना होगे 110 degree plus sin a minus b कितना होगा 10 degree 10 degree यह समझना है चलिए इसको भी लिख लिजी अब हम लोग नया concept समझते हैं इसी का result में ही है इसको पहले लिखी देखें अगला result क्या है लिखते जाना के वल समझी हम लोग अभी क्या पढ़े है sin a plus b बराबर क्या पढ़े है और cos a plus b बराबर क्या पढ़े है कुछ नहीं करना आप लोग को star देना है और लिखते जाना है कुछ result अगर कुछ नहीं लिखना ठीक है ना आपको समझ माँ जाएगा हम क्या लिखा रहे है तो इसका formula क्या होता sin a into cos b plus cos a into sin b होता है formula इसका formula क्या होता है cos a into cos b cos a into cos b cos b minus sin a into sin b यह ना formula होता है देखे अब अगर हम इसको भागा देदे इसको equation first मानी आप लो इसको equation second मानी ठीक तो एक चीज़ समझके देखे ना अगर sin theta दिया है cos theta दिया है तो भागा देकर के हम लोग 10 theta निकाल सकते हैं ना तो यही कर रहे हैं हम लोग तो इसलिए अगर हम इस equation first को equation two से भागा दे दे जैसे हम लिख रहे हैं पूरा अपको लिखना है उसी तरह से तो यह क्या बन जाएगा 10 a plus b 10 a plus b इधर क्या बनेगा उसकों थोड़ा से एक लैन और बात है sin a cos b plus cos a sin b भागा cos a cos b cos a cos b minus sin a और sin b यह बनेगा अब देखे समझे हमको यह 10 का फर्मूला है तो हमको सब को 10 मिलाना है 10 मिलाना है तो आप किसी एक को देखे यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे कहीं एक को देखना हम क्या बोले समझे हमको यह फर्मूला को आद होगा 10 a plus b का फर्मूला क्या होता है 10 a plus 10 b divided by 1 minus 10 a into 10 b आद है तो ठीक इसको trade करने है तो अगर हमको इसको 10 में change करना है यहाँ पे हमको 10 चाहिए फर्मूला क्या पता है इसका फर्मूला क्या होता है देख intuition इसका फर्मूला होता है 10 a plus 10 b divided by 1 minus 10 a । और 10 b यह formula होता है उसी को हम ला रहे हैं के बद देखे समझे कैसे है अगर हमको यहाँ 10 A लाना है तो cos A से भागा देना होगा और cos A और इस cos B से तो भी हमको भागा देना होगा ना क्या बोले सांज मारा देखें हम बोल रहे हैं कि sin A into cos B है हमको यहाँ 10 के वल दिखना चाहिए 10 A दिखना चाहिए 10 A दिखना चाहिए 10 A दिखना चाहिए तो आप बोलेगा कि cos A से भागा दे देते हैं तो इसलिए हमको cos A और cos B दोनों से भागा देना होगा तो cos B कड जाएगा और 10 बन जाएगा आप एक को देख लिए सारा में अब काम हो जाएगा मतलब हम क्या करेंगे उपर और नीचे सब में cos A into cos B से भागा देते हैं क्या करते हैं यहाँ पर हम लिखते हैं उसको cos A और cos B से भागा देते हैं यहाँ पर dividing भागा दे रहे हैं ठेक है न हिंदी में लिखने की जोरत नहीं dividing in numerator and denominator answer by किसे cos A और cos B से आप यहाँ भी देख सकते थे हैं कि आपको अगर यहाँ one लाना है तो इपूरा कब आएगा वन कब आएगा one जब पूरे से भागा देजेगे तो वहित कॉसे कॉसे भागा दे रहे न देखें तो यह क्या बनगे आब वीच इंपला है 10 A प्लस B 10 A प्लस B बराबर भागा देते हैं तो उपर तो 10 A कनभाट हो गया होगा आप लोग देख लिए यहाँ पर जब भागा देंगे कॉसे कॉसे कट गया तो 10 B बटे कॉस B 10 B 10 B डिबाइड वर 1 माइनस 10 A यहाँ पर देखें तो यही फर्मूला होता है यह फर्मूला होता है चलिए इसको लिखिया आप लोग इसको मिटा रहे हैं ठीक है देखें आपके सामने दो और फर्मूला लिखा हुआ है ठीक है ना एक कॉट A प्लस B का फर् इसका फर्मूला देखें क्या है कॉट A कॉट B मैनस 1 कॉट B प्लस कॉट A कॉट A इंटू कॉट B प्लस 1 कॉट B मैनस कॉट A इसको इसलिए भी आगे लिख दियें प्लस में आगे पिछे लिख सकते हैं ना क्योंकि आइडेंटिकल लगे आपको आध करने में ठीक अब समझ कितने एप्रोच रखने हैं कितने कंसेप्ट हमको जानने हैं कितने हमको आइडेंटिटी जानने फर्मूली जानने हैं आप लग जानते हैं कि ट्रूमेटरी में एक को हम दूसरा बहुत सारा फार्मेट चेंज कर सकते हैं एक फर्मूला में जैसे सब्सकर करके दिखिए यह में काट का पर मोला काट' को इब नजरार है क्या मिश्व के इंजर सकते हैं काइस का घाल इन Sum सकते हैं तो तो कहने की मेरा मतलब है कि फॉर्मूला बहुत सारे अइडिस्यान भूत सारे लेकिन आपको समझना है कि हमको क्या चीज निसेसरी है क्या अननेसरी है ऐसा नहीं कि formula आपको आद हो जाएगा फटाक से यह तो आप भारी लग जाता है formula तो देखे हम क्यों बोल रहे हैं कि यह necessary नहीं है cut कनेशान इसलिए लगाएँ पहले समझे आपको 10 का formula आद है 10 का formula A plus B और 10 A-B भी याद है तो क्या आपको 10 A-B आद है और वही से यह ड्रैब्ड करके आया है तो आपको 10 A-B पता है पता है न तो उसका one by करेंगे, तो कॉट A-B ने निकलेगा अब हम क्यों बोल रहे हैं इसको आद नहीं करना समझें उसी कंसेट पर उसी लॉजिक पर जिसे आपको एक्जाम में आ गिया कि बताओ कॉट 15 डिगरी का मान बताओ ठीक है आप हड़वा गये है पूरा अरे यार कॉट का तो फर्मुला नहीं पढ़े हैं कहां आप बोले हैं फर्मुला पढ़ने हैं क्या आप इसको लिख सकते हैं 1 by 10 15 डिगरी या आप इसको ऐसा लिख सकते हैं 10 75 डिगरी दोनों चीज़ आप लोग बताजिएगा हाँ या नाम एंसर दिजीगा आपको ये निकालने के लिए एक्जाम में आया था ये निकालने के लिए आया था एक्जाम में आप क्या की नहीं कार्ड का फर्मुलल् नहीं आदि है क्या 3ल क का फर्मूललब है बोलिए कहां यहां से निकाल देजे लिए अजात कीजी को आपको अगर क्षाम में आदि क्या यह 되고 होता है तो बोल्हेगा हमको कश्ट कामानाद करना पड़ यह कुणना रहा है जितना भी बोल रहें केवाल उतना समझना है हम बोल रहें कौट 15 डिगरी है तो कौट 15 को अब 10 का फर्मेट में जानते हैं चाहे यह निकले चाहे यह निकले अब यहाँ 10 75 75 को क्या लिख सकते हैं 10 45 प्लस 30 इस फर्मबाय चाहिए यहाँ 10 यह क्या होगा वन बाई 10 45 मैनस 30 तो यही तो बोल रहें और यह आपको इसी पड़ेगा कोई टफ नहीं है आप इस दोनों फर्मुला का आद करने से बच रहें नहीं बच रहें तो यही तो हम आपको समझा रहें कि कितने आपको फर्मुला रटने हैं नहीं रटने हैं यह आपको पता होना चाहिए तो यह आध करना जरूरी नहीं अगर आध है तो ठीक मैंड में टेंशन नहीं लिना इस फर्मुला को तो आज तक के लिए बस इतना ही कल के क्लास में हम लोग जैसे 10 15 डिगरी का मान कितन ठीक है ना और जितने फर्मूला है सब अपका सेलसले वार्ग से कंप्लेट होगा उसका आपको टेंसर नहीं लिना है तो आज तक लिए बस इतना ही धन्यवाद